कैफे वाली कोल कॉफी सभी को बेहत पसंद आती है और कॉफी की जो आशिक है ना, रोज रोज जाके कैफे की कॉफी पियोगे, नहीं, आज हम घर में बना लेते हैं अब आप यही कहोगे कि बीटर ना हो तो, फिर क्या करेंगे, विस्कर ना हो तो आज कॉफी हम बनाएंगे उस चीज से, जो आपके घर में 100% होगी तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक बोल लेंगे बड़ा सा, उसमें 2 टेबिल स्पून इंस्टेंट कॉफी लेंगे, जो भी आप पीते हो दो टेबिल स्पून आप डाल सकते हो, चीनी, नॉर्मल चीनी जो हमारे घर में आती है, दो टेबिल स्पून ही आप पानी डाल दीजिए अब आपके घर में अगर विस्कर है, तो छोटा सा विस्कर ले लिजे और उसे बीट कीजिए, आप देखेंगे बहुत बड़िया कॉफी बन कर त्यार होगी घबराये नहीं, अगर आपके पास विस्कर नहीं है, तो आज आपको मैं उससे आपको कॉफी बीट करके दिखाऊंगी, जो कि आपके पास 100% घर में होगा अगर आप बैचलर हैं, बिगनर्स हैं, कहीं हॉस्टिल में रहते हैं, पीजी में रहते हैं, तो भी ये समान आपके घर में 100% होगा जिसमें लाइट का कोई खर्चा नहीं है, आप अराम से उसे बीट करके इससे भी जल्दी उस कॉफी को बना सकते हैं तो बस दो से तीन मिट लगते हैं, इसे आप बीट करिए और इस कॉफी को इतना बढ़िया फ्रादी बना दीजिए अगर ये इर्मिश्टन हमारा इतना बढ़िया तयार हो जाता है, तो कॉफी बनाना तो बिल्कुल टफ नहीं है चाहिए आप हॉट कॉफी बनाए या कॉल कॉफी बनाए आज के वीडियो को आप पूरा देखिए, बहुत सारी चीजें आप समझ पाएंगे कि कैसे टाइपस और हम कॉफी बना सकते हैं ये देखिए, घड़ी के साब से सिर्फ तीन मिट हुए हैं और कॉफी कितनी बड़या फ्रादी सी बन गई है इसमें कितने अच्छे पीक्स आने लगें जैसे कि आइसिंग करते हैं अब आप किसी भी टाइप की कॉफी घर में बना सकते हैं अब इसे एक कटोरी में निकाल के रखिए और ये भी बताऊंगी मैं आपको कि ये जो कॉफी का मिश्रन आप बना के रख देते हो तो कैसे कवर करके आप फ्रिज में रखेंगे जिससे आप कभी भी मन करें कॉफी बना सकते हैं अब ये तो हुआ पहला तरीका अब हम दूसरे तरीके से जो बनाएंगे कॉफी तो उसको हम किस से बनाएंगे वो देखते हैं यहां मैंने वही बोल ले लिया है साफ करके लिया है इसमें लिया है मैंने दो टेबिल स्पून कॉफी जो की बारीक दाने वाला होता है जो पाउच वाला होता है, जो भी आपके पास coffee हो, result आपको same मिलेगा तो coffee, चीनी और पानी, same quantity में ली है, अब यहाँ पर ली है वह चीज जो आपके घर में हमेशा होगी, यह चन्नी अगर आप PG में रहते हो, hostel में रहते हो, तो भी अपने लिए एक छन्नी तो रखते ही हो, क्योंकि कभी भी आप चाय, coffee या दूद चानने के लिए तो यह use होती है तो यह steel की आप चन्नी ले लीजिए, जिससे आप अच्छे से बीट करेंगे, और पहले whisker से भी ज़्यादा इसमें आपको result अच्छा मिलेगा, बस इसी से ही आपको बीट करना है दो मिनिट हुए हैं, एक मिनिट हमें और बीट करना है, तीन मिनिट के अंदर आपकी coffee बहुत अच्छे से बीट हो जाती है यह देख, बहुत ही बड़ी आफ्राद इसी coffee बनकर त्यार हुई है इसे भी हम निकाल लेते हैं, एक कटोरी में अब आपके पास whiskar है, यह आपके पास है चन्नी चाय की तो बस अराम से आप coffee को बीट कर सकते हो, बिना हाथ ठके अब हम करेंगे बीट एक और तरीके से, वही बोल ले लिया है साफ करके, दो टेबल स्पून coffee, दो टेबल स्पून चीनी और दो टेबल स्पून पानी कोई भी टाइब की coffee होगी, इसी तरीके से बीट कर पाएंगे अब आप बीट करेंगे यहां पर बीटर से, क्योंकि जिनके घर में बीटर होता है वो लोग यह सोचते हैं कि हम जिननी से क्यों करें, विसकर से क्यों करें तो result आपको same मिलेगा, यहां देखिए, इसमें सिर्फ दो मिनिट लगेंगे और उनको बीट करने में तीन मिनिट लगेंगे, यह देखिए बहुत अच्छे से बीट हो चुकी है कॉफी, इससे हम अब कॉफी बनाना शुरू करेंगे सबसे पहले आपको कॉफी बनाने के लिए एक ट्रिक फॉलो करनी होगी कि बरफ तो हम यूज करते हैं, आईस तो हम यूज करते हैं, फिर भी जो दूद आप लेंगे वो चिल्ड होना चाहिए जितना अच्छा चिल्ड आपका दूद होगा, उतनी जादा अच्छी आपकी कॉफी बनेगी यहां मैंने एक ग्लास ले लिया है, लंबा सा, जिसमें मैंने कुछ आईस के क्यूप्स डाले हैं एक चमज भर के मैंने पिसी चीनी डाली है, क्योंकि ये दूद ना अच्छा मीठा लगेगा, तो कॉफी आपको बहुत अच्छी लगेगी अब इसमें आप कॉफी उपर से डाल दीजे, और हलका सा साइट से आप थोड़ा सा मिक्स करने की कोशिश कीजे बस, अब आप चाहें तो उपर से थोड़े से चोको चिप्स डाल कर और सर्ब कर सकते हैं इसे आप स्ट्रॉ से पीजे, बहुत मजाएगा, धीरे-धीरे मिक्स करते हुए, इंज्वाए कीजे, जैसे आप कैफे में करते हो अब बनाते हैं एक और कॉफी, जिसमें हम दूद यूज नहीं करेंगे कई लोग ऐसे हैं, जो बिना दूद की कॉफी पीना पसंद करते हैं तो यहां मैंने ग्लास लिया, आइस डाला है और ठंडा पानी डाला है अब इसमें मैं चीनी भी नहीं डाल रही हूँ, बस कॉफी डाल रही हूँ, जो कि मैंने बीट करके रखी है इसे भी आप हलके हाथ से थोड़ा स्टर कीजिए, जिससे नीचे का कलर काफी चेंज हो जाएगा और दिखने में भी सुन्दर लगेगी, यह कॉफी पीने में भी बहुत मजा आएगा जो कैफे में आपको बहुत महँगी काफी मिलती है, वो घर में अब आप आसानी से बिना दूद के भी काफी बना सकते है यह लीजे, काफी आपकी तयार है अब एक और काफी बनाने चलते हैं, जो कि बहुत जादा मज़िदार बनने वाली है, चलिए तो उसके लिए मैंने एक लंबा सा ग्लास लिया है, उसके चारों तरफ मैं थोड़ी सी चौकलिट सॉस लगा रही हूँ चौकलिट सॉस अगर आपके पास है तो बहुत ही बढ़िया, अगर चौकलिट सॉस नहीं है तो डेरी मिल्क को थोड़ा मैल्ट कर लीजे, थोड़ा सा दूद डाल कर, उससे भी आपका काम हो जाएगा चौकलिट सॉस को साइड से लगाने के बाद आपको लेना आइस और पिसी चीनी, अब उसके उपर डाल दीजे ठंडा दूद, अब आप डाल देंगे वही कॉफी जो बीट करके रखी है आपने और आप इस चौकलिट सॉस के साथ डेकॉरेट कीजे और इंचुआई कीजे अब बारी आती है कि जो बची हुई कॉफी है उसका क्या किया जाए तो उसको आप कवर करके क्लिंग रैप से अगर आप फ्रिज में, फ्रीजर में नहीं, फ्रिज में रख देंगे तो आट दिन तक आपकी कॉफी का मिश्रण बिल्कुल खराब नहीं होगा, जब भी अब आप उपर से डालेंगे, जाग आरी उपर तक, अब आप उपर से डालेंगे, जाग आरी उपर तक, दूद दालें, जिससे इसमें बहुत अच्छे से जाग हो, बहुती फ्रौदी कॉफी बनकर त्यार हो जाए, ये देखे, मैं आपको यहाँ पर एक फोक से चला कर दिखा रही हूँ, जिससे बहुती बढ़िया एक कॉफी लगेगी, अब जरासा कोको पॉडर या कॉफी, उपर से आप डस्ट कर लीजिए चन्नी से, अब ये बहुती बढ़िया होट कॉफी आपकी तयार हो गई है, इसे पीने में आपको वही मजाएगा, जो बहुत सारे पैसे खर्च करके आप कैफे में पीते हो, यहाँ मैं आपको स्पून से ये भी दिखा रही हूँ, कि इसम में भी ज्यादा मजाएगा, यह देखिए, एक बार मैं और इसको थोड़ा सा चौकलेट पाउडर इसके उपर डस्ट कर लेती हूँ, लग रही है ना बहुती अमेजिंग सी कॉफी, आपको इन चारों कॉफी में कौन सी ज्यादा अच्छी लगी, मुझे कॉमेंट करना ब झाल